Hello friends, welcome back. स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं nth derivative of log a x plus b। तो चलिए शुरू करते हैं। Log a x plus b और हम इसको फर्स्ट टाइम डेरिवेट करेंगे, मतलब इसका first differential coefficient find out करेंगे। जब इसको एक बार डिफरेंशिएट करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, y one equals to log का डिफरेंशिएशन होता है वन अपॉन, ओके, तो ये हो जाएगा हमारे पास one upon a x plus b. And जब आप ए एक्स प्लस बी को डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको मिलेगा ए, ओके। अब आप क्या करेंगे, एक छोटा सा चेंज यहाँ पे आपको करना होगा और वो होगा क्या, y one equals to a a x plus b की होल पावर माइनस वन, ठीक है। हम इसको डिनोमिनेटर से उठा के न्यूमरेटर में ले जाते हैं, है ना। ये छोटा सा चेंज हमें करना है। अब हम इसको फिर से डिफरेंशिएट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, सेकंड डेरिवेटिव जो होगा वो होगा ए डॉट ए कांस्टेंट है तो इसको हम ऐसे ही छोड़ेंगे, and a x plus b की पावर माइनस वन को जो हम डिफरेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस वन, एंड ये हो जाएगा ए एक्स प्लस बी की power minus two, and again आप ए एक्स प्लस बी को डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको मिलेगा ए। तो हम लोग क्या करने वाले हैं कि इस ए को और इस ए को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा ए स्क्वायर, है ना। तो मैं इस ए को यहाँ से हटा देता हूँ। अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब इसका मैं थर्ड डेरिवेटिव फाइंड आउट करूँगा। तो सेम तरीका ही रहेगा थर्ड डेरिवेटिव फाइंड आउट करने का भी। तो ये हो जाएगा मेरे पास ए थ्री, है ना, और ये हो जाएगा मेरे पास माइनस वन, एंड जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे ए एक्स प्लस बी की पावर माइनस टू को तो हमें मिलेगा minus two and a x plus b की पावर माइनस थ्री, ठीक है। अब ये ए की पावर थ्री यहाँ इसलिए आया क्योंकि जब मैंने ए एक्स प्लस बी को डिफ्रेंशिएट किया होगा तो वापस से मुझे एक ए मिलेगा, ठीक है, जैसे मुझे ऊपर मिला था पीछे वाले स्टेप में, तो यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी ए में, तो ये हो जाएगा ए की पावर थ्री, ठीक है। अब हम फोर्थ डेरिवेटिव फाइंड आउट करेंगे और फोर्थ डेरिवेटिव फाइंड आउट करने से पहले एक छोटी सी चीज़ हमें नोटिस करनी है कि जब मैंने थर्ड डेरिवेटिव फाइंड आउट किया तो जो मेरी ए की पावर है वो थ्री है, एग्जैक्टली ठीक उतनी ही है जितनी की मेरी डेरिवेटिव का नंबर है, और जो मेरे नंबर ऑफ कोफिशिएंट्स हैं, जो सीरीज़ में नंबर ऑफ फैक्टर्स हैं, वो एक कम होंगे, ठीक है। दैट मीन्स कि यहाँ पे मैं थर्ड डेरिवेटिव फाइंड आउट कर रहा हूँ, तो यहाँ number of factors in the series will be two, है ना, और जो मेरी पावर है वो एग्जैक्टली मेरे डिफरेंशियल कोएफिशिएंट के बराबर है। तो अब इसके आधार पे जब हम फोर्थ डेरिवेटिव फाइंड आउट करेंगे तो हमें मालूम है कि ए की पावर कितनी होगी, डेरिवेटिव के बराबर, और यहाँ सीरीज़ में कितने हमारे फैक्टर्स होंगे, एक कम होगा, ठीक है, डेरिवेटिव के नंबर से, और मेरे a x plus b, a x plus b की पावर कितनी होगी, फोर, एग्जैक्टली डेरिवेटिव के बराबर। तो अब अगर मैं इसका Nth डेरिवेटिव फाइंड आउट करूँ तो क्या होगा, <clears throat> माफ़ कीजिएगा, जब मैं इसका Nth डेरिवेटिव फाइंड आउट करूँगा तो ये हो जाएगा मेरे पास ए की power n minus one minus two minus three, और सीरीज़ में कितने टर्म होंगे, up to n minus one, ठीक है, ये एन माइनस वन टर्म होंगे हमारे पास में, और ये मेरी पावर कितनी हो जाएगी, ए एक्स प्लस बी की पावर माइनस एन, ठीक डेरिवेटिव के बराबर। अब हमें यहाँ पे एक छोटा सा चेंज करना होगा, और वो क्या होगा, ए की पावर एन, और हम यहाँ से माइनस कॉमन ले लेंगे, और माइनस कॉमन लेने के बाद उसके ऊपर पावर लगा देंगे एन माइनस वन, क्योंकि यहाँ पे जो नंबर ऑफ टर्म्स हैं फैक्टर सीरीज के अंदर वो कितने हैं, एन माइनस वन, है ना। अब इसके बाद जो हमें करना होगा वो होगा क्या, ए एक्स प्लस बी की पावर माइनस एन। तो ये है आपका Nth डेरिवेटिव। लेकिन अभी एक चीज़ और इसमें रह गई, और वो क्या रह गई, आपकी कंप्लीट सीरीज़। और वो सीरीज़ कहाँ तक होगी आपकी, one dot two dot three dot four dot five dot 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 up to n minus terms, ठीक है। तो इसको भी लिख लेते हैं। फाइनली हमें क्या मिल जाएगा, ए की पावर एन माइनस वन की power n and n minus one factorial, and इसको ए एक्स प्लस बी को हम डिनोमिनेटर में लिख लेंगे तो ये हो जाएगा ए एक्स प्लस बी की पावर एन। ये है आपका nth derivative of log a x plus b, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको आज की वीडियो में सॉल्व की गई प्रॉब्लम ठीक से अच्छे से समझ में आई होगी। कोई स्टेप आपको अगर अभी भी ऐसा है जो डाउटफुल है, किसी स्टेप में कोई कम प्रॉब्लम महसूस हो रही है, कुछ मिस हो रहा है, तो प्लीज़ मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप मुझे कमेंट करें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आपकी क्वेरी का सलूशन आपको कमेंट में दूं।
तब तक के लिए दोस्तों मुझे इजाज़त दें और अपना ख्याल रखें। जल्दी ही मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।